मुंबई के मलाड में भाजपा ने किया महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन। नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24, मैं हूं आपके साथ मनीषा तिवारी और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मुंबई से है, जहां मुंबई के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह का महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख पर 100 करोड़ रुपए वसूली टारगेट दिए जाने का आरोप लगाने के बाद महाराष्ट्र में सियासी उथल-पुथल मच चुका है। वहीं बीजेपी भी इस मुद्दे पर महाराष्ट्र सरकार को लेकर काफी हमलावर है। इस मुद्दे को लेकर केंद्रीयमंत्रीआरकेसिंह ने कहा, जिस तरह से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और शरद पवार गृह मंत्री अनिल देशमुख का बचाव कर रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो भी इन सब मामलों में मिले हुए हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि पूर्व कमिश्नर की बात 100 करोड़ रुपए की वसूली बिल्कुल सही है। वहीं आज इन सब मामलों को लेकर मुंबई के मलाड में भाजपा ने महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन भी करते हुए नजर आए। वेल, तब तक के लिए ऐसे ही देश दुनिया के ताज़ा तरीन और लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।